नमस्कार beautiful souls आप सभी divine family का बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों दो प्रश्ण हमारे पास आए हैं जो आप लोग के द्वारा पूछे गए हैं mostly ये प्रश्ण हर वेक्ति के mind में कभी न कभी ज़रूर आता है ये stage है to inflame के साथ बहुत strong connection फील हो रहा है emotionally physically mentally ऐसा क्यों हो रहा है उसका reason क्या है how to solve this situation इस situation से overcome कैसे कर सकते हैं अगर आपके साथ भी कभी ऐसी stage आई गई है क्या आप emotionally भी अपने counterpart के साथ है physically भी उनके साथ है और कहीं न कहीं उनका आप दिमाग से नहीं हटा पारें थोड़े time के लिए भी अपने आप focus नहीं कर पारें अपने आप पे इसी पे आधारी दूसरा प्रशन है शायली जी का उन्होंने पूछा है तुन फ्लेम कंशन अभी फील नहीं हो रहा है पहले बहुत श्रॉंग करेंशन था सड़नली जो इंट्रेस्ट है जो फीलिंग से वह लूस कर चुके हैं क्या इसा टुन फ्लेम जर्नी में हो सकता है यह कौमन है आपके साथ भी कभी ऐसा हुआ है तो यह वीडियो बहुत है इन दोनों के जो सेल्यूशन है दोनों की जो जर्नी है वह सेम है चलिए जानते हैं अगर आप भी इस टुन फ्लेम कनेक्शन में एक स्ट्रॉंग बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है जल्दी वीडियो श्टार्ट करते हैं अगर चैनल पर नहीं मुझे पहली बार देख पर उस टीन नाम नहीं लिखा है तुन फ्लेम कनेक्शन बहुत श्ट्रॉंग फील होता है यह में इसा नहीं होना चीज जो कि हो रहा है इस चीज को कैसे सॉल्व करें दोस्तों पहली चीज यह है कि अगर हापका हाड चक्र बहुत जादा भावनाओं शिभरा हुआ हुआ ह कि उसमें पंखुणिया हील नहीं है यह कहीं न कहीं वह बहुत हैवी यह बड़ा है एक्सेस्यों इमोशन्स वहां एक्जिस्ट करते हैं कई लोग साथ इमोशन बॉंड बने हुए हैं तो कहीं न कहीं के लोगों की अनर्जी आपकी कर रहे हैं शिव पुरान में शिव अने से प्रक्रिया में आते हैं जब तक पूर्ण रूप से वह मापार्वती के सुरूप में नहीं आ जाती हैं मागौरी के सुरूप में नहीं आ जाती हैं तब तक यह प्रक्रिया चलती रहती है और यह प्रक्रिया आप में भी चल रही है हर एक मनुश्य में चल रही है लेकिन सबका स्टेज अलग है आप जैसे ही डिवाइन फेमिनी कुछ साइंस तो सेंटम्स को देखती है बहुत स्ट्रॉंग फिल करती है शिव की तरफ आकर्शन होता है वो उनको फॉलो भी करती है कई बार उनकी एनर्जी भी फिक होती है और हर बार वो उनको भटा नहीं सकती है औ बहुत सारी चीज़ें आप नहीं कर सकते हैं और आपको उसी के रिगार्डिंग भी चलना होता है अधर वाइस आपको कहीं न कहीं प्रॉब्लम होगी पेन होगा आप उस सुसाइटी के रिगार्डिंग अच्छा फील नहीं करेंगा आप ब्लॉक हो जाएंगे तो पहली ज जिंजिंग की बहुत सारे मेइटेशन कराई हुए हैं जिसमें कुछ बहुत जादा पावरफुल मेइटेशन हैं जिससे अपका हार चगर का आगार पुरना नॉर्मल हो जाता है जिसमें आप हर जग़ा अपनी emotions नहीं डालते हैं feelings नहीं डालती हैं और अपने आप पर connected हैं किसी परसन से energies आपकी वापस आ जाती हैं लेकिन फिर भी अगर नहीं आ रही है सब करने के बाद भी तो आपके पास एक option है सामने वाली की जब awakening होगी वह कहीं न कहीं करेगा कोई न कोई कर्मा आपके साथ उसके पेंडिंग है इसी वज़े से हो रहा है और ऐसे connection mostly one sided होत problem बहुत ज़्यदा हैवी हाट फिल करेंगे पेन फिल करेंगे ध्यान करनी पाएंगे जैसे ध्यान में बैठेंगे बहुत तैजी से पेन होगा हाट एरिया पर और यह पेन आपका लिए बहुत ज़्यादा बरदाश्ट के बाहर होगा और कहीं न कहीं इसका एकी solution है आप continue healing कराएं या फिर continue ध्यान करके इसको release करें जैसा ही आप नॉर्मल होते हैं सबसे पहले फिजिकल बॉड़ी को हील करिए अगर आपकी बॉड़ी हील नहीं है तो कभी आप तुन फ्रेम जन्नी को complete नहीं कर सकते हैं फिजिकल बॉड़ी का हेल्दी रहना बहुत ज़रूरी है इमोशनली फिर मेंटली अगर आप तीन लेवल्स पे अपने माइंड बॉड़ी सोल को एलाइन करते हैं तो आपकी जितनी भी प्रॉब्लम में एक्सेश्यों इमोशन की ठीक हो जाती है और कहीं न कहीं उसी फेस में आप देखेंगे आपके काउंटर पार्ट वापस भी आ अभी सटर्णली फीलोना बंद हो गया है उनके साथ एक डिसटैच्पेंट पैदा होता है दोस्तों व्लेम कनेक्शन होता है आपके इंटर्नल अवेकनिंग के लिए होता है आपको रिलाइजिशन के लिए होता है हर्ट चकर बहुता संकुचित हो रहा है और बहुता करेंगे अगर आपने अपनी इमोशन को दबा लिया उस समय हार्ट चगर से संबंदिन मंत्र की चैंटिंग करनी चाहिए जिससे आपका हार्ट चगर ओपन हो हील हो बैलनसिंग हो तो ऐसे केसे में डिसटेश्मेंट पैदा हो रहा है अगर वह कोई कार्मिक है तो उससे है आपने कंफर्म कर लिया है चार्ट से टेरो से बहुत माद्मियों से आप खुद भी जानते हैं कि वह हमारा ट्विन फ्लेम है फिर भी आपको डिसटेश्मेंट पैदा हो रहा है तो इसका मतलब यही है कि आपके हार्ट शकर में इस्टेश्टिंग करनी चाहिए आपको क शाथ ही आपके डिजायर खता हो जाना अचाहिए और साथ ही आपके कहीं ना कहीं एमोशनल चेंजस की वज़ए से भी होता है तो अफिन चाहिश्टिंग करनी इसमें इस इंट्रेंट पर यह वह ठीक कर सके पहले तो आप आप हर्मॉन टेस्ट कराईए अपने आपको बाल प्रसकते हैं आपकी तॉट लेवल भी यह क्राइव लियौ है जए प्रसकते हैं हैं पर देख से देखते हैं, बहुत पढ़ लेते हैं तो कहीं न कहीं न हम बाहर निकल के सकते हैं कि दो पेटिस अल्रेडी मैंने कराए हुई है आप चेक आउट कर सकते हैं अगर फिल भी नहीं मिल रहा है तो टेली ग्राम का नीचे लिंक दिया गए या लाइफ प्रविशन आप डाउनलोड कर सकते हैं मिलते ने शुडियो में अपना ध्यान रखे ख्याल रखिए हमेसा कर दोस्तों